हलो दोस्तों वेलकम टू मैं चैनल गाड़ेजिंग जुबी मैं आज आपके लिए लाई हूँ शफ्रेला प्लांट केर किस तरह से कह रहे शफ्रेला प्लांट की केर देखिए एक इंडोर प्लांट है देखिए कितना इसकी पत्यों का कलर देखिए आप कितने खुबसरत पत्या है इसकी दो शेड में देखिए प्लांट है इंडोर प्लांट में है और इसे आप तीन-चार घंटों की दूप में भी रख सकते हैं जब इसमें इतना कलर आएंगा यह पत्यों में इतना वेरिगेशन आएंगा तो देखिए कितना खुबसुरत प्लांट है तो आज आप इसकी जानकारी में दे रहे हूँ आज आपको अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी प्लीज देखिए कितना खुब अगर आपके गार्डेन में कलर एड करना जाते हो तो देखें कितना खुबसुरत प्लांट ही यह देखिए इसके पत्यों का कलर देखिए और इसके पत्य देखिए कितनी चिक्नी है कितनी सौप्ट है तो आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं इसकी कटिंग भी आसानी से बारिश में चल जाएंगी अगर बारिश में लगाना चाहते हैं तो मैं तो इसे नरसरी से लाई थी कदिप सो रुपय का जब छोटा सा प्लांट अब देखिए कितना बड़ा हो चुका है और कितना प जादा अगर आप तेज धूप में रखोंगे तो इसकी पत्या यह पूरी बर्न हो जाएंगे जलने लगेंगे पत्या साइट से पत्या जलने लगेंगे तो एक दो घंटे की इसकी लिए धूप काफी है और यह इंडोर प्लांट है थोड़ी इसको ब्राइट लेट मैं देखें यह पत्यों में कलर्ण देखिए इस तरह से आप अगर एक दो cows Dubai से दोप देते हैं तो यह ऐसी इसकी पैसि यह खिन्ने लगती है कलर से कि इतकी इसAutaching में प्यारा प्लांट है कितना पुशी प्लांट है इसे मैंनेंWe बड़े गमले में लागाई हूँ इसकी कटिंग भी लग जाती है और इसे एक दो घंटी की धूप सनलेट चाहिए देखिए कितना फुबसरत प्लांट है इसके के बारे में करूं तो अगर साल में अगर इसको एक बार वर्मी कमपोस दे दे या गोबर के खार दे दे तो ये भी आसानी से चल जाएगा इसकी ज्यादा रिक्वार्टमेंट नहीं है केर की बस इसे नमी चाहिए पानी इसके मिट्टी हमेशा गीली रहना चाहिए देखिए यह इसकी मिट्टी है यह हमेशा गीली रहे मिट्टी नरम रहे सौफ रहे पानी इ इसे आप दोनों टाइम अच्छे से पानी दीजिए बस इसके ज्यादा कोई केर नहीं है बस इसे सनलाइक में एक दो घंटी की से धूब दीजिए तो यह आसानी से चल जाएगा